This one is question number 8 from exercise 9.1 chapter 9 rational numbers. Uh, this question is about to fill in the boxes with the correct symbol out of greater than, smaller than and equal to. Here few questions are given. वहाँ पे हमें क्या करना है, इसमें से कौन सा नंबर ग्रेटर है कौन सा स्मॉलर है ये हमें सिंबल लगाने हैं। लेकिन डायरेक्टली यहाँ पे देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन पहले करते हैं। First question is minus five upon seven and two upon three. इन दोनों में कौन ग्रेटर है और कौन स्मॉलर है ये, या ये तो फिर इक्वल भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पे हमेशा याद रखिएगा ये क्वेश्चन में क्या होगा, मैं पहले यहाँ पे वापस पहले तो पहले स्टेप में ये जो क्वेश्चन का पार्ट है वापस लिख देना है। So I have written this question again here, but it's not a question, it is a part of solution step. पहला स्टेप है ये। इसमें देखिए एक नेगेटिव है और पॉजिटिव है, तो इसमें और कुछ नहीं देखना है। ज़्यादातर तो हम स्मॉलर देन, ग्रेटर देन और इक्वल टू के लिए क्या देखते हैं कि डिनोमिनेटर सेम होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम करने के लिए हम फिर क्या करते हैं, एलसीएम करते हैं, डिनोमिनेटर को सेम करते हैं, बाद में पता चलता है कि कौन सा नंबर इसमें से रैशनल नंबर ग्रेटर है, स्मॉलर है और इक्वल टू है। लेकिन यहाँ पे ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? बिकॉज यहाँ पे ये नेगेटिव नंबर और ये पॉजिटिव है, तो हमेशा पॉजिटिव नंबर ग्रेटर होते हैं नेगेटिव के। So we will consider that minus five upon seven is smaller than two upon three, या तो फिर उल्टा क्या बोलेंगे, two upon three is greater than minus five upon seven. Okay, so first answer is over. अभी हम सेकेंड वन करते हैं। So in this second question the number given are minus four upon five and minus five upon seven, both are negative. Okay, so यहाँ पे भी हम कंसिडरेशन नहीं कर सकते, इसकी तरह एक पॉजिटिव नेगेटिव होता तो डायरेक्टली हम सिंबल लगा देते। But here what we have to do, here both the numbers are different and specially इसके डिनोमिनेटर्स अलग अलग है। तो पहले हम क्या करेंगे, इसके डिनोमिनेटर एक जैसे बनाने हैं, कॉमन, ठीक है। उसके लिए उसका एलसीएम निकालते हैं, वो एलसीएम निकालेंगे। पहले ये क्वेश्चन का part as a first step यहाँ पे लिख देता हूँ मैं। ओके, तो ये फर्स्ट पार्ट यहाँ पे मैंने लिख दिया। अब फाइव और सेवन का हम एलसीएम निकालेंगे। तो फाइव और सेवन का कोई कॉमन फैक्टर कॉमन टेबल में आता ही नहीं है, ठीक है। वन से करेंगे तो क्या होगा, वन फाइव ज़ा फाइव, फिर वन सेवन ज़ा सेवन, तो वही का वही होगा। सो हम क्या करेंगे, फाइव वन ज़ा फाइव, फिर फाइव के टेबल में सेवन नहीं आता इसलिए सेवन लिख देंगे। फिर वन को तो करना ही नहीं है, वन को छोड़ देना है। अब सेवन के टेबल में सेवन ही बचता है, सेवन वन ज़ा seven. So now we will write L C M of five and seven is thirty five, ठीक है। तो इन दोनों को हमें क्या करना है, एलसीएम के इक्वल करना है। फाइव को भी थर्टी फाइव बनाना है और सेवन को भी थर्टी फाइव बनाना है। तो हम यहाँ पे कुछ इस तरह से कर देंगे, या आप पहले से अगली बार से रेडी रखना, इस तरह से मॉडिफाई करके इसको रख देना है स्टेप को।
अब फाइव के साथ क्या मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन आएगा, सॉरी थर्टी फाइव आएगा। फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, तो यहाँ पे हमें सेवन थर्टी फाइव बनाना है, इसलिए सेवन के साथ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये सेवन से हमें ऊपर वाले नंबर में भी सेम डिनोमिनेटर न्यूमरेटर रखना है सेवन। अब सेवन के साथ हम क्या मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी फाइव आएगा, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, तो फाइव, तो यहाँ पे थर्टी फाइव बन जाएगा। अब ये फाइव ऊपर लिख दूंगा मैं, ठीक है। तो अब डिनोमिनेटर सेम बन जाएंगे, तो ये हो जाएगा सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, लेकिन नेगेटिव ट्वेंटी एट आएगा, और नीचे फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, ये फाइव फाइव ज़ा twenty five but it will be negative, and seven five ज़ा थर्टी फाइव। अब देखिए डिनोमिनेटर सेम हो गए, यहाँ पे अलग अलग थे तो हम अप्रोक्सीमेशन मतलब कि पता नहीं कर सकते थे कि भाई कौन सा नंबर इसमें से Rational Number बड़ा है छोटा है। But here we can easily able to identify which number is greater and which number is smaller. So here which number is greater अब वो डिसाइड करेंगे। अब देखिए इधर माइनस ट्वेंटी फाइव इधर माइनस ट्वेंटी एट है, तो ट्वेंटी एट बड़ा नहीं होता है, माइनस ट्वेंटी फाइव बड़ा होता है। यहाँ पे नेगेटिव नंबर में जो छोटा नंबर दिखता है वही बड़ा होता है और जो बड़ा दिखता है वो छोटा होता है, क्योंकि ये ज़ीरो के जो ज़्यादा नज़दीक होता है वो बड़ा नंबर होता है। तो अगर नंबर लाइन पे हम देखेंगे तो ज़ीरो है, फिर ज़ीरो के बाद minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, ऐसे करते करते पहले कौन आता है, माइनस ट्वेंटी फाइव आता है, बाद में ट्वेंटी एट आता है। सो ज़ीरो के ज़्यादा नज़दीक माइनस ट्वेंटी फाइव है, इसलिए ये ग्रेटर होगा, ठीक है। तो ये फाइनली हमें कहाँ से मिला था, ये क्वेश्चन में से ही बने हुए हैं, तो हम ये, ये हमारा आंसर नहीं बोलेंगे। इसमें क्वेश्चन में इस तरह से बोला है कि इन दोनों में से कंसिडरेशन कीजिए, आइडेंटिफाई कीजिए कि इन दोनों में कौन सा नंबर ग्रेटर स्मॉलर है। So we will write this step here now. ये वाला क्वेश्चन यहाँ पे पहले लिखेंगे and we will write like this way, minus four upon five is smaller than minus five upon eight seven, या तो फिर minus five upon seven is greater than minus four upon five. तो ये हमारा आंसर हो गया फाइनल। ओके, सो बिकॉज ये माइनस फोर अपॉन एट किस में से बना था, इसी ये जो है फाइनली तो माइनस फोर अपॉन फाइव में से ही बना। अगर ये ग्रेटर है तो ये, सॉरी ये स्मॉलर है तो ये भी स्मॉलर ही हो जाएगा। And minus twenty five upon thirty five किस में से हमने <clears throat> बना के रखा था, this is minus five upon seven. So minus five upon seven इसकी जगह पे लि-, लि-, लिख लिया and final answer we have to write like this way. अब एलसीएम डायरेक्टली आपको इस तरह से नहीं निकालना है। देखिए पहले से नेक्स्ट टाइम क्या करना है, ये सब रफ वर्क अगर आपको कम करना है तो थोड़ा स्मार्ट वर्क करेंगे। फाइव और सेवन का एलसीएम निकालने की ज़रूरत, इतना सब करने की ज़रूरत नहीं थी। डायरेक्टली आप क्या करते, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव करते तो भी एलसीएम आ जाता बिना ये सब किए। पर उसके पहले एक ध्यान रखना है कि फाइव और सेवन, सेवन का यहाँ पे जो नंबर होता है, कोई भी दो नंबर का एलसीएम अगर उसका कॉमन फैक्टर अगर वन होता है, कोई भी नंबर दो नंबर के या तीन नंबर के कॉमन फैक्टर वन होता है, वन के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता है, तो उनका जो प्रोडक्ट होता है, उनका मल्टीप्लिकेशन करके जो आंसर आता है वही उसका एलसीएम होता है, ठीक है। So now we will do the third one.
Now the third question is minus seven upon eight and fourteen upon minus sixteen. So here let me write down the first step here from the question. तो in this also see the denominator is totally different. उसमें हम क्या करेंगे, ये नेगेटिव साइन हम ऊपर नंबर को दे देंगे, तो उसका मतलब यही होता है full fraction is rational number पूरा नेगेटिव है, इधर भी नेगेटिव है, तो just for, uh, easy solution, okay, uh, इसको इजी बनाने के लिए कैलकुलेशन में सॉल्व करते वक्त कुछ हिंड्रेंस ना हो, इसलिए हमने नेगेटिव साइन ऊपर रख दिए। That is same only, there will be no difference. But here you can see that 8 और 16 they are totally different denominator here, we just have to make them same. यहाँ पे सेम डिनोमिनेटर बनाने के लिए उसका एलसीएम निकालना पड़ेगा, ठीक है। फिर उसके लास्ट में इजी ट्रिक भी बताऊंगा, ठीक है, डायरेक्टली कैसे कर सकते हैं, लेकिन हम पहले जो रेगुलर मेथड में करते हैं उस तरह से करेंगे। तो यहाँ पे पहले मैं बॉक्स बना देता हूँ और इसको थोड़ा एक्सटेंड कर देता हूँ। ओके, अब यहाँ पे हम इसका एलसीएम निकालेंगे। तो दोनों किसके टेबल में आ-, आते हैं, 8 के टेबल में, तो 8 तो कॉमन ही है, एट वन ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, और 1 को छोड़ देना, इफ 1 इज़ देयर, उसको, अ, नेग्लेक्ट करो, तो डायरेक्टली 2 से ही करेंगे। 2 के टेबल में ऐसा नहीं करना, टू वन ज़ा वन ऐसा नहीं होता है, उसको जस्ट कैरी फॉरवर्ड करते हैं, we are just neglecting that one. Two one ज़ा टू। अब एलसीएम क्या आएगा, LCM of 8 and 2 is eight to ज़ा सिक्सटीन। मतलब यहाँ पे इन दोनों को हमें 16 बनाना है, ये तो, ये तो पहले से ही 16 है, तो इसको 16 बनाने की ज़रूरत नहीं है। या तो तुम इसको मल्टीप्लिकेशन करके यहाँ पे 1 लिख दो, या तो माइनस फोर्टीन अपॉन सिक्सटीन ही रहने देते हैं, यहाँ पे कुछ कट करने की ज़रूरत नहीं, because it will be, it will remain minus fourteen upon sixteen only, there will be no difference. But 8 is not 16, so we have to make it 16 by multiplying 2 here, because यहाँ पे 2 लगाएंगे एट टू ज़ा तो ही 16 होगा, तो ये 2 भी करना पड़ेगा, ठीक है, यहाँ पे। और 16 को 16 तो है ही वो, तो आइदर आप लोग उसको वैसे का वैसा रहने दो, या तो इधर वन ज़ा मल्टीप्लाई कर दो, बिकॉज सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन रहेगा, कोई चेंजेस नहीं आएंगे। अब इधर क्या होता है, इसका कैलकुलेशन निकालते हैं, just product we will find it out. Seven to ज़ा फोर्टीन, but it will be negative fourteen, eight to ज़ा sixteen. Here also minus fourteen one ज़ा minus fourteen and sixteen one ज़ा sixteen. You can see that both the answers here rational numbers are equal, so we'll put equal sign. हम यहाँ पे बॉक्स में इसलिए नहीं लिखा है बिकॉज ये करते वक्त हमें पता नहीं था कि ये इक्वल टू है, स्मॉलर है, ग्रेटर है, इसलिए ये जगह छोड़ देंगे। आपको यहाँ पे भी ये सिंबल करना है तो भी कर सकते हैं। नाउ ये हमें किस में से, अ, प्रोडक्ट मिला था, minus seven upon eight. We will come back to the question step. Minus seven upon eight is equal to this we got from 14 upon minus 16. So both are same here. Uh, according to question we will write negative sign here and we found the final answer equal. Okay, here. Okay, so our fourth question is minus 8 upon 5 minus 7 upon 4. Here the situation is same as what we did in question number second. Second question में हमने जो situation से किया था उसी situation से ये वाला भी किया हुआ है। Here both the, uh, rational numbers are negative and the denominators are also different, so we will find out the LCM of this number. Okay, तो यहाँ पे पहले हमें इस तरह से अरेंज करके रख देना है। फिर यहाँ पे देखिए एलसीएम निकालने के लिए इस तरह से लिखना है। फाइव माइनस फोर नहीं है, वो जस्ट मैंने लाइन करके गैप किया है। Both have one as common factor, so we will first of all हम फाइव से कर देंगे इसको, फाइव वन ज़ा फाइव एंड फाइव के टेबल में फोर नहीं आया इसलिए कॉपी कर दिया। देन फोर के टेबल में वन तो आता नहीं तो कॉपी कर दिया, फोर वन ज़ा फोर। ना फाइव फोर ज़ा एलसीएम क्या आ जाएगा, तो एलसीएम इज ट्वेंटी, मतलब फाइव को भी ट्वेंटी बनाना है और फोर को भी हमें ट्वेंटी बनाना है। तो फाइव के साथ क्या मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी आएगा, फोर ज़ा। So here also will write four and four के साथ what we will multiply so that we can get twenty five. So here also we will write 5. Now we will multiply 8 fours are 32, but it will be negative 32 upon 20. 7 fives are 35, but negative 35 upon 20. Now we will write the question part here, minus 8 upon 5 and minus 7 upon 4. Now first of all see, यहाँ पे मैंने जैसे कि क्वेश्चन नंबर सेकंड में कहा था कि ज़ीरो के ज़्यादा नज़दीक कौन है, ज़ीरो से लेकर हम negative one, negative two, negative three जाएंगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये आएगा। So this will, this is greater than minus thirty five upon twenty. इसमें जो छोटा दिखता है वही बड़ा होता है और बड़ा होता है वही छोटा होता है। तो इसमें भी यहाँ पे कौन सा सिंबल, सिंबल आएगा, greater than. Minus eight upon five is greater than minus seven upon four, और we can say that minus seven upon four is smaller than minus eight upon five. तो यहाँ पे भी देखिए एलसीएम निकालते वक्त हमने ये सब किया और शॉर्टकट में हम क्या कर सकते हैं, इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, इनमें के कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, सेम टेबल में कहीं पे भी नहीं आते। सो हम क्या लिखेंगे, फाइव फोर ज़ा डायरेक्टली ट्वेंटी। इन क्वेश्चन नंबर, अ, थर्ड में आपको बताना भूल गया तो वो बता देता हूँ, उसमें भी एक दूसरी ट्रिक से हमने एलसीएम निकाल सकते हैं डायरेक्टली। जैसे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने 16 एलसीएम निकाला था ये प्रोसेस करके, बट डायरेक्टली कैसे निकाल सकते हैं, सी यहाँ पे अगर दो कोई भी नंबर हो, एट एंड सिक्सटीन है जैसे कि, तो यहाँ पे हमें देखना है कि स्मॉलर नंबर उन दोनों में कौन सा है, एट है, और सोचना है कि एट के टेबल में ये जो बड़ा नंबर है कोई भी उसका, क्या उसके टेबल में आता है, तो यस एट के टेबल में सिक्सटीन आता है, तो जो ग्रेटर नंबर होगा ना वही हमारा एलसीएम होगा। You can see just, okay. So ये ट्रिक तुम लोग यूज़ कर सकते हो, वरना ये हमारी ये योर मेथड तो है ही जो आप लोग फिफ्थ में सिक्स्थ में सीख चुके हैं।
और जहाँ पे कॉमन फैक्टर नहीं होता है वहाँ पे आप क्या करना है, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, एक दूसरे को मल्टीप्लाई करके उसका प्रोडक्ट होगा वही एलसीएम होगा। Now we will go to fifth question. Here fifth question is one upon minus three and minus one upon four. तो हम ये नेगेटिव साइन ऊपर न्यूमरेटर में भी शिफ्ट कर सकते हैं, like it will be like this, minus one upon three and minus one upon four. Now here also both are negative uh, rational numbers and the denominators are different, so we will find out the LCM 3 and 4. इसका एलसीएम देखो मैंने आपको बताया था क्वेश्चन सेकंड में और इसके ऊपर वाले क्वेश्चन फोर्थ में, इन दोनों में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, तो इसका थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, एलसीएम ट्वेल्व आएगा। लेकिन ये मेथड से भी आपको बता देता हूँ, ठीक है, इसमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है तो यहाँ पे कॉमन नंबर में से कर नहीं सकते, इसलिए वन बाय वन इनको करना पड़ेगा, स्टेप बाय स्टेप। थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री के टेबल में फोर नहीं आता इसलिए कॉपी कर देना है, अब वन को तो नेग्लेक्ट कर देना, अब फोर वन ज़ा फोर, तो थ्री एंड फोर आ गए। सो देखिए ट्वेल्व ही एलसीएम आया है। तो हमें यहाँ पे थ्री को और फोर को ट्वेल्व बना सकते हैं, ट्वेल्व को, इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, थ्री के साथ what we will multiply so that we can get twelve, three four ज़ा तो ऊपर भी फोर आएगा, and what we will multiply with four so that we can get twelve, three ज़ा। Now we'll write the product here, 1 4 ज़ा 4, but it will be negative 4 upon 12, and 3 1 ज़ा 3 and minus plus minus, तो negative 3 upon 12. Now which is greater? Now according to the number line, when we will go to left side from 0, which, which number is nearer to 0? Minus 3 upon 12, 3 is nearer, okay, so ये greater होगा इसके। तो यहाँ पे कुछ आगे, अब आगे देखेंगे तो क्वेश्चन का बेस फॉर्म ले लेंगे और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इसे। देयरफॉर ये क्वेश्चन हमारा ये जो है minus four upon twelve is smaller than minus three upon twelve, या तो फिर minus three upon twelve is greater than minus four upon twelve. वो बेसिकली कहाँ से बना था वो यहाँ पे लिख दिया। So we can say that one upon minus three is smaller than minus one upon four और minus one upon four is greater than one upon minus three. Now let us move to the next question. Here the question is 5 upon minus 11 and minus 5 upon 11. ये माइनस की साइन मैं ऊपर करके लिख देता हूँ यहाँ पे। सो ये हो जाएगा माइनस फाइव अपॉन इलेवन और ये भी तो माइनस फाइव अपॉन इलेवन है। तो you can see that both are same, so हम इक्वल टू की साइन पुट कर देंगे। Therefore बेसिक क्वेश्चन लिखना है, क्वेश्चन वाला पार्ट लिखना है, इधर करके छोड़ नहीं देना है। Five upon minus eleven is greater than, sorry, equal to minus five upon 11. So answer is over. Here we don't have to do anything. You just shift the, uh, negative sign from denominator to numerator. You will easily able to see that both are looking same. So that we got from basic questions step. Question में से यहाँ पे कॉपी करके लिख देना है। 5 upon minus 11 will be equal to minus 5 upon 11. Let us do the last one question. Okay, तो लास्ट क्वेश्चन सेवेंथ वन है 0 एंड माइनस सेवन अपॉन सिक्स। तो इसमें डायरेक्टली आंसर हो जाएगा, हम डायरेक्टली लिख सकते हैं 0 is always greater than negative numbers और negative rational number, negative, all the negative number. 0 हमेशा बड़ा आता होता है कोई भी नेगेटिव नंबर से। Okay, so this answer is also over. इस तरह से हमारा ये एक्सरसाइज का क्वेश्चन ओवर हो गया।